नमस्कार आप देखे रहे हैं सिटी वैम नियोज मैं प्रीदी शंदर एक बार पिर हाज उरी साहार एक पुर्गली नीन की बड़ी खबरों के साथ तो चले शुरुआत करते हैं आज के पहली बड़ी खबर से लोगडाउन में पूरे शहर को सेनिटाइज करा रहा है नगर निगम रविवार को पूंट दाला बंदी के दोरान नगर निगम ने विशे सेनिटाइजेशन अभियान शुरू कर दिया है पूरे शहर और बाजारों में सेनिटाइजेशन किया जा रहा है शनिवार रात से ही नगर निगम ने इस अभियान की शुरुवात की थी। पूरे शहर में अभियान चलाय जा रहा है। साटी में बनाकर अलग-अलग शेत्रों में सेनिटाइजेशन किया जा रहा है। इसके साथ ही दमकल टीम ने भी अभियान शुरू कर दे और सभी सरकारी दफ्तरों को कर्फ्यू के चलते सडके सुनी और गलियों में चहल पहल रही। यूबी सरकार के 35 घंटे के संपून लोगडाउन यानि शनिवार को राथ से कर्फ्यू का असर देखने को मिल रहा था। रविवार की सुबह भी दिल्ली रोड, कोट रोड, अंबाला रोड और दहरा दून रोड पर सननाटा पसरा हुआ था। वहीं बाजारों में भी सभी दुकाने बंद रही। लेकिन इस बार कर्फ्यू का असर गलियों में देखने को नहीं मिला। पुलिस के आने पर लोग घरों में गुशाते थे और उनके जाते ही बाहर निकलाते थे। प्रमुक चोराहों हुआ पर बेरिकेडिंग की गई थी और वहानों की चेकिंग की जा रही थी। सहारानपूर में रेमेडिस सीविर इंजेक्शनों की आई पहली खेब। कोरोना मरीजों के लिए साशन से रेमेडिस से विर इंजेक्शनों की पहली खेप आ गई है। पहली खेप में राज के मेडिकल कॉलिज को 80 बोयल आई है। जबकि यहां से 250 बोयल रेमेडिस से विर इंजेक्शनों की डिमांड भीजी गई थी। अभी तक मेडिकल कॉलिज के कॉविड वोर्ड में 92 मरीज भरती है इतने मरीज के लिए इंजेक्शन अभी काफी है लोगडाउन से पहले बाजारों में उम्ड़ी भीड लोगडाउन से एक दिन पहले शनिवार को खरीदारी करने को बाजारों में भीड लगी रही किराना और सब्जो की दुकानों पर लोगों का ताता लगा रहा वहीं वीकेंड पर लोगडाउन के चलते घर जाने के लिए नोकरी पेशा लोगों को भी चलती रही वहीं बीती रात आठ बजते ही पुलिस ने व्यापारिक प्रतस्थान बंद कराने शुरू कर दिये थे योगी सरकार के निर्देशों का पालन करते हैं सहारेनपूर के व्यपारियों ने भी अपनी अपनी दुकाने बंद करनी आरम कर दी थी वही साड़े आठ बचते ही मानो शहर में कर्फ्यू जैसे स्थती पैदा हो गई यूपी सरकार द्वारा लागू 35 घंटे के लोगडाउन का जनपत सहारेनपूर में सकती से कराय जा रहा है पालत चप्पे चप्पे पर है पुलस तैनाथ बेवज़ सडकों पर घूम रहे वह मास्क ने पहनने वाले लोगों के काटे जा रहे हैं चाला देखें मीडिया कर्मियों को जानकारी देते क्या बोले ADM ESB सिंग सुनिए सासन की निर्देश के करम में 35 घंडे का हर संडे को बंद किया जा रहा है और इसका उदेश यह है कि यह सारी एक्टिविटीज को बंद कर लिया जा ताकि जो लोगों का फूटफाल मैक्सिम सडकों पे और भीड़वाड होती है उसको रोक करके कोरोना के संक्रम को नियंतित किया जाए तो यह बहुत ही सक्सेसफूल बंदी है आज़ी और इसमें जो एसेंसियल सर्विसेज हैं जैसे दूद का है इंपोर्टन इंडेस्ट्रीज हैं दवाएं हैं और लोगों के जो जीवन से जुड़ी हुई जो ऐसी अनिवारे आवशक्ताइं हैं जैसे कि अन्तेश्टी हुआ बिवा हुआ इस तरह की जो चीज़ें हैं जो वह उन सबको एक्जेम्ट किया गया है प्रूडेंसेली और आज का पब्लिक का भी पूरा-पूरा सहयोग है बहुत ही सक्सेस्फुल बंदी है और यह हर संडे को गिरिम आधिस तक चलते रहेगी सेनिटाइजिसन किया रहा है पूरे नगर का सेनिटाइजिसन किया रहा है इसके साथ ही जो आउटर पे नगर निकाएं हैं जैसे नगर पंचायत हैं नगर पालिकाएं हैं वहां पे पूरे वार्डों का सेनिटाइजिसन किया रहा है और सभी वार्डों में इसके पहले भी जो एंटी लार्वा टीटमेंट करा दिया गया है ताकि जो अन्या संक्रमर करने वाल विमारिया होती है वो नफ है न और कुरोना को नियंतित करने के लिए सभी आपसेज़ा और सभी वार्डों में लगतार सेनिटाजिशन की करवाई की जानी है वार्ण नमबर 49 में भी चलाया गया सफाई अभियान पुरे शेत्र में विसे सफाई अभियान चलाया गया जिसमें मेला थीन, ब्लीचिंग पाउडर, किटना शेक स्प्री नालियों में डलवाया गया जिससे शेत्र में किसी भी परकार का वाइरस न फैले हिमतनगर, जगदमा कॉलोनी, विने विहार, इंद्रा कॉलोनी, अनमोल विहार, रगु कृष्णा विहार, मानेवर काशी राम कॉलोनी, रामुगेट, नाजिरपूरा सभी सम्माने छेत्र वासियों से अपील की गई कि अपने घरों के अंदर रहें, यदि कोई भी ज़रूरी काम हो, तो घर से जब भी आप बाहर निकलें, मुँपर मास्क लगा कर ही निकलें, किसी भी परकार की अपवहा पर ध्यान ने दें, और सरकार के देगे निर्देशों का पालन करें, और प्रिशासन का सहयोग करें पुलिस की सकती के चलते, तीत्रों में भी सभी बाजार प्रतिस्ठान रहे बन, थाना तीत्रों पुलिस कोविश-19 की गार्लेंड को ले कर चोकनना है, राच से ही पुलिस की गार्णिया सडक पर सरपट की तरह दोड रही है, और लोगों को मास्क लगाने की इदायत दे र पुलिस सब्स्थानों पर गस्त लगा रही है, सिविल कोट के दो करमचारी निकलिस संक्रमित जिलानियायलेंड 19 अप्रेल तक रहेगा बन, सहारेनपूर जिलानियायले में जिलानियायले के 69 करमचारियों का 13 अप्रेल कोविड-19 का टेस्ट कराया गया था, जिनमें से सिविल कोट के दो करमचारी की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव पाये जाने के चलते, 19 अप्रेहल तक जिलानियायले पूरी तरह से बन रहेगा, जबकि नियायले, देवबन और ग्राम याले, बेहट में पूर की भाती कार जानवर का इलाज, आज के समय में भी मानवता खतम नहीं हुई है, मानवता की मिसाल पेश करते हुए, नुमाईश कैम्प के रहने वाले वैक्ती, कपल ने एक बेजुबान जानवर, कुत्ते के बच्चे को बिमार होने पर रविवार को लोगडाउन के बीच, पसू चिकि सक को, फोन कर इलाज के लिए नुमाईश कैम्प मुलाया और उसका इलाज कराया, वही इस दोरान कुत्ते के बच्चे को ग्लुकोस की बोतल भी लगवाई गई स्वागत बाजार व्यापार मंडल के कारेकरताओ दोरा शार्दानगर में ऐसा मज़ी कटनाओ, चोडी की घटनाओ से बचाओ, वेपरशासनिक सहयोग के लिए लगाएगे कैमरे, वही मीडिय कर्मियों को जानकारी देते हैं क्या बोले स्वागत बाजार व्यापार मंडल के प्रधान कुलदीब अरोडा सुनिए में दुकानों के आसपा जो भी नाले हैं या कोई गंदगी है, उन्टी सही भकासे सभाई हो जाएगे, और सभी लोगों को हम कहते हैं, अपने मूब पर मास्क लगा के रखे दुकानदार भाई, इससे की कोई भी कोरोना के जलत विक्टे से ना फस जाएगे, और अच्छा का अच्छा कारिये करें, सभी लोग मिल जूलकर हमारे वेपारमंटल का सयोग दें, और हम वेपारमंटल सभी के हित के लिए कारे कर रहे हैं, जय भारत। सहारनपूर नगर कोत्वाली शेत्र के घंटागरव नवाब गन शेत्र में बेवजय घूम रहें लोगों का कटा चालार, रविवार लोकडाउन के दिन सडकों पर थाना कोत्वाली नगर प्रभारी, पंकचपंत के नेतरत में उपनीरक्षक धरमेंदर कुमार वेतुल कु दो राहों पर पुलिस ने चैकिंग की, सडकों पर घूम रहें लोगों से पूछताच की, वाजिब कारण ने बता पाने पर उनके चालान भी काटे गए